कानपुर में ED ने multinational commodity company Frost International के संचालकों के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के तहत केस दर्ज कर छानबीन शुरू कर दी है। मामला बैंक के तीन हजार पाँच सौ बानवे करोड़ रुपए हड़पने का है। मामले में CBI ने जनवरी में Frost International के कानपुर और मुंबई समेत देश भर में स्थित तेरह ठिकानों में छापेमारी की थी। दरअसल CBI ने 19 जनवरी को कंपनी संचालक कानपुर के आजाद नगर निवासी उदय जयंत देसाई, उनके बेटे संजय उदय देसाई और सुनील लालचंद वर्मा समेत तेरह नामजद और अज्ञात बैंक अधिकारियों के खिलाफ केस दर्ज किया था।
देसाई की मुश्किल लगातार बढ़ रही है। CBI द्वारा रेड, उसके बाद मुकदमा दर्ज करने के बाद अब ED ने भी उनके खिलाफ और उनकी कंपनी के लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया। इस समय हम बिरहा रोड के कल्पना प्लाजा स्थित उनके ऑफिस में है, जहां पे सीडीआई ने कुछ दिनों पहले जनवरी में रेड मारी थी। आपको बता दें कि जहां पे जब रेड पड़ी थी तो तमाम जो अधिकारी थे लगातार छानबीन की थी। उन्होंने यहाँ के स्टाफ से पूछताछ की कि जो यहाँ के कागज थे उनको जब्त किया गया था और जांच की गई थी। उसके बाद CBI ने इनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया। उसके बाद अभी और मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही क्योंकि ED ने मुकदमा दर्ज कर दिया है। आपको बता दें, बैंक ऑफ इंडिया की शिकायत पर CBI ने अठारह जनवरी को देसाई की कंपनी और ग्यारह निदेशकों के खिलाफ दर्ज की थी एफआईआर। इसके साथ ही साथ पांच बैंकों के प्रबंधकों से CBI ने बयान दर्ज कराए हैं। अब हम उनके ऑफिस में मौजूद हैं, आप देख सकते हैं इस समय जो देसाई का ऑफिस है वहाँ पे है। ऑफिस तो हालांकि खुला हुआ है, स्टाफ है यहाँ पे। हम लोगों ने जब बातचीत करना चाहिए कि यहाँ पे जो लोग हैं उनसे, तो वो क्या बोलते हैं इस इस बारे में। क्या देसाई जी या कोई यहाँ पे आ रहे हैं?
Sir, we don't have any idea.
तो बिल्कुल कोई भी स्टाफ है जो यहाँ का बोलना नहीं चाहता है। यहाँ पे CBI की रेड पहले पड़ी थी, उसके बाद ED ने मुकदमा दर्ज किया हुआ है। और भी लोग हैं हमारे साथ यहाँ के स्टाफ, उनसे बातचीत करते हैं, वो हम शायद कुछ जानकारी देने दे पाएँ। क्या देसाई जी यहाँ पे आ रहे हैं आजकल?
आप पहले बाहर आइए।
क्या देसाई जी यहाँ पे आ, आ, आ रहे हैं?
अरे बाहर आइए, ठीक है। अभी आप कोई अथॉरिटी नहीं, आप लोग पहले बाहर आइए।
तो देखिए कि का स्टाफ है वो हमारे साथ बदतमीजी पे भी उतारू है, क्योंकि करोड़ों रुपए का जो फ्रॉड किया गया है बैंकों के आ, मिली भगत से, तो अब जो सिर्फ देसाई जो लोग हैं जिनके खिलाफ मुकदमा दर्ज वो तो गायब ही हैं और स्टाफ इस तरीके से मीडिया के साथ में बदसलूकी भी कर रहा है। कैमरा पर्सन फराग सर, नीरज अवस्थी, R9tv, कानपुर।
और चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिर मामला है क्या। दरअसल हीरा व्यापारी उदय देसाई पर तीन हजार पांच सौ बयानवे करोड़ रुपए बैंक फ्रॉड का केस है। ED ने उदय देसाई और बेटे सुजय देसाई पर केस दर्ज किया है। उदय देसाई की कंपनी Frost International के खिलाफ केस दर्ज किया गया है, जहां पर उदय देसाई ने कंपनी के नाम पर चौदह बैंकों से कर्जा लिया। तो इक्कीस जनवरी को मुंबई में तेरह ठिकानों पर छापेमारी हुई थी। मनी लॉन्ड्रिंग के तहत उदय देसाई और बेटे सुजॉय पर केस दर्ज किया, जहां आज पांच बैंकों के प्रबंधकों ने CBI को अपने बयान दर्ज कराए हैं।